Hello everyone and welcome to ClassDesk. इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में और बहुत लोगों का रिक्वेस्ट भी इस टॉपिक को लेके आया था कि अगर हमारा ट्वेल्थ का commerce अगर हम लोग विदाउट Maths कर रहे हैं तो हम लोग कौन से कॉलेजेस को अपने टारगेट कॉलेजेस के हिसाब से रखें। तो इस वीडियो में हम लोग एग्जैक्टली वही चीज को लेके बात करने वाले हैं। देखो, एज अ commerce स्टूडेंट आप जनरली दो ऐसे फील्ड्स को परसू करते हो as an under graduate programme, या तो वो B.Com हो गया या फिर वो BBA हो गया, करेक्ट। अब अगर आप कोई भी इन दोनों में से प्रोग्राम को अगर आप परसू कर रहे हो तो आप ऑब्वियसली चाहोगे कि इन दोनों प्रोग्राम्स का जो भी बेस्ट कॉलेजेस है आप वहां से परसू करो। अब इसका फायदा ये होता है कि कभी भी अच्छे कॉलेज से आप परसू करते हो तो आपका एक्सपोजर और प्लेसमेंट्स हमेशा ज्यादा अच्छा होता है। तो इस वीडियो को उसी मेन फोकस के साथ बनाया गया है, तो अगर लास्ट तक आप इस वीडियो को देखोगे you would understand those 10 best colleges that you should keep as a target college if you are a commerce student without maths. So with that thought, let's start this video. तो सबसे पहला जो कॉलेज आ जा रहा है वो कॉलेज है IIM Indore. IIM Indore का एक इंटीग्रेटेड प्रोग्राम है जिसको IPM बोला जाता है, इंटीग्रेटेड प्रोग्राम इन मैनेजमेंट। ठीक है, ये जो प्रोग्राम है इस प्रोग्राम में आप एंट्री ले सकते हो थ्रू एन एंट्रेंस एग्जामिनेशन जो है इपमैट। ठीक है, अब इस पर्टिकुलर एंट्रेंस एग्जामिनेशन को अगर आप देते हो तो आप इस पर्टिकुलर प्रोग्राम का हिस्सा बन जाते हो। अब इसमें क्या होता है, इसमें सबसे पहले आपका BBA होता है, उसके बाद आपका MBA होता है। कंप्लीट 5 इयर्स का टोटल प्रोग्राम है जो आप as a graduation post graduation करके कंप्लीट करते हो। ठीक है, इसमें जो टोटल फीस लगता है वो 28 लैक्स के आसपास आता है, जो कि आपको 5 साल के लिए देना पड़ता है। जनरली स्टूडेंट्स इस चीज के लिए लोन ले लेते हैं, एजुकेशन लोन। उसके बाद जो आपका प्लेसमेंट होता है वो सबसे बेहतरीन प्लेसमेंट होता है, क्योंकि आपको पता है IIM Indore कितना बड़ा कॉलेज है इन टर्म्स ऑफ मैनेजमेंट। तो आप यहां से MBA करके जब आपका प्लेसमेंट निकलता है तो 25 से 26 लाख या फिर इससे भी बहुत ज्यादा अच्छा प्लेसमेंट आपका आ जाता है। तो आराम से आपने जो लोन लिया था 28 लाख का 5 साल के लिए, वो आप आराम से पे कर देते हो। तो ये सबसे पहला कॉलेज हमारा हुआ जो कि commerce के नॉन Maths स्टूडेंट के लिए एक बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी हो सकता है। इसी के साथ साथ IPM का एक दूसरा भी कॉलेज आ जाता है जो कि IIM Rohtak है। ये भी सेम प्रोग्राम आपको एक तरीके से ऑफर करती है with the approximate same fees, और प्लेसमेंट भी आप एक तरीके से सेम हिस्से में ही ले सकते हो। उसके बाद जो थर्ड कॉलेज आ जाती है हमारे पास वो है वेंकटेश्वर कॉलेज। ये कॉलेज जो है ये दिल्ली यूनिवर्सिटी में ही प्रेजेंट है और अभी तक तो मेरिट बेसिस में ही इस कॉलेज में एडमिशंस होती है, जो कि आपका ट्वेल्थ के मार्क्स का मेरिट के हिसाब से होता है। अब यहाँ पे तो CUCET का एंट्रेंस के एग्जामिनेशन आने का चांसेस है, जिसके थ्रू आप एंट्रेंस एग्जामिनेशन के थ्रू फिर जाने का आपको मौका मिलेगा। तो अभी इसमें प्रोसीजर्स में चेंजेस हो सकते हैं, बट अभी मैं आपको बता रहा हूँ करंट, करंट जो अभी सिचुएशन है उस हिसाब से।
तो मेरिट बेस्ड आपका एडमिशन होता है, यहाँ पे भी प्लेसमेंट आपका जो लगता है वो तीन लाख से ग्यारह लाख के आसपास लगता है, ठीक है? एंड आपका जो फ़ीस जाती है वो थर्टीन थाउज़ेंड से ट्वेंटी थाउज़ेंड पर ईयर जाती है, जो कि काफ़ी कम है। तो अगर आप ओवरऑल रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट के हिसाब से इस कॉलेज को देख रहे हो तो ये पहली बात तो कॉलेज का नाम बहुत अच्छा है, और दूसरा आपका ओवरऑल खर्चा भी उतना ज़्यादा नहीं हो रहा है but you are getting a good placement after your program is completed फिर फोर्थ नंबर पे आ जाता है किरोरीमल कॉलेज ये भी हमारा दिल्ली यूनिवर्सिटी में ही प्रेजेंट है और अभी तक मेरिट बेसिस में ही इसका एडमिशन होता है। इसमें भी फ़ीस अगर आप देखोगे तो 11,000 से 20,000 होता है पर ईयर एंड प्लेसमेंट्स चला जाता है वही सेम अमाउंट के आसपास अप्रोक्सीमेटली चार लाख से दस लाख के आसपास। फिर फिफ्थ कॉलेज पे हमारा आता है सेंट जेवियर्स कॉलेज ये भी एक बहुत ही फ़ेमस कॉलेज है, इसमें भी मेरिट बेस्ड एडमिशन होती है। इसका जो फ़ीस जाता है वो ट्वेंटी वन थाउज़ेंड के आसपास जाता है पर ईयर एंड इसका प्लेसमेंट भी चार लाख से नौ लाख के आसपास जाता है। फिर सिक्स नंबर पे आ जाती है हमारा रामजस कॉलेज। ये भी एक बहुत ही फ़ेमस कॉलेज है, इसमें भी मेरिट बेसिस में ही एडमिशन होती है। इसका जो फ़ीस जाता है वो टेन थाउज़ेंड से फोर्टीन थाउज़ेंड के आसपास जाता है एंड इसका प्लेसमेंट जो जाती है वो तीन लाख से नौ लाख के आसपास जाता है। ठीक है? फिर हमारा सेवेंथ नंबर पे आ जाता है क्राइस्ट यूनिवर्सिटी। यहाँ पे भी मेरिट बेसिस में एडमिशन होती है। यहाँ पे BBA और B.Com दोनों का ही एक तरीके से आप प्रोग्राम परसू कर सकते हो। इसमें जो फ़ीस लगती है वो थोड़ा सा ज़्यादा है कंपैरेटिवली 1.2 लैक्स के आसपास फ़ीस लगती है पर ईयर एंड इसका जो प्लेसमेंट जाता है वो चार लाख से तेरह लाख के आसपास जाता है which is a very good number ठीक है? फिर आ जाता है हमारा सिम्बायोसिस कॉलेज जो कि एक बहुत ही फ़ेमस कॉलेज है। यहाँ पे भी आपका जो एडमिशन होता है मेरिट बेसिस में नहीं Entrance एग्जामिनेशन के थ्रू होता है। सिम्बायोसिस का अपना पूरा Entrance एग्जामिनेशन होता है, जिसको एस बोला जाता है। इसका जो फ़ीस होता है वो नाइन लैक्स के आसपास होता है तीन साल का मिला के। तो आप मान के चलो कि इसको आप थ्री लैक्स पर ईयर के हिसाब से डिवाइड कर सकते हो। इसका जो प्लेसमेंट जाता है फोर लैक्स से टेन लैक्स के आसपास जाता है। थोड़ा सा एक्सपेंसिव कॉलेज है but still if you give a good performance in the college आपका प्लेसमेंट बहुत अच्छा हो सकता है। फिर नाइन्थ नंबर पे आ जाती है हमारा भारतीय विद्यापीठ कॉलेज ठीक है, ये जो कॉलेज है, काफ़ी फ़ेमस कॉलेज है, यहाँ पे जो फ़ीस जाती है वो वन लाख पर ईयर के हिसाब से जाती है और प्लेसमेंट जो होता है वो आठ लाख के आसपास अप्रोक्सीमेटली होता है। फिर हमारा जो लास्ट नंबर पे आ जाता है वो है गुरु गुरु गोविंद इंद्रप्रस्थ कॉलेज। ये भी एक बहुत ही फ़ेमस कॉलेज है। इस कॉलेज में भी एक तरीके से मेरिट बेस्ड एडमिशन होती है और फ़ीस डिपेंड करता है कि आप इस यूनिवर्सिटी के किस कॉलेज में जाके पढ़ाई कर रहे हो। इंद्रप्रस्थ एक पूरा यूनिवर्सिटी है, इसमें कौन से कॉलेज में जाके आप पढ़ाई कर रहे हो उसके ऊपर आपका फ़ीस मैटर करता है और इसका जो प्लेसमेंट जाता है वो चार से आठ लाख के आसपास जाता है which is a good number. तो इसी के साथ हमारा वीडियो कंप्लीट होता है। I guess इस वीडियो के थ्रू आपको एक अच्छा आइडिया मिल गया है कि कौन से कॉलेजेस आपको टारगेट करना चाहिए and which are the most reputed college अगर आप as a commerce non maths student हो तो।
तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना and thank you for watching this video. Stay healthy and stay safe.